हेलो दोस्तों, नमस्कार। मास्टर Technician चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम जान लेंगे Coolant Temperature Sensor के बारे में। ये सेंसर कहाँ पे लगता है, कैसे काम करता है और उसको चेक कैसे करेंगे, इसके बारे में थोड़ा जानकारी लेंगे। ये Coolant Temperature Sensor हमें इंजन के कूलिंग लाइन या cooling system में लगा हुआ मिलेगा। सिलेंडर हेड हो गया या cooling system या कूलिंग पाइपलाइन में लगा हुआ मिलेगा। ज़्यादा करके ये सेंसर एनटीसी टाइप का होता है। एनटीसी टाइप मतलब होता है नेगेटिव टेम्परेचर कोएफिशिएंट। इसमें क्या होता है, जब भी टेम्परेचर बढ़ेगा तो इसके अंदर का रेजिस्टेंस घट जाता है और जब भी टेम्परेचर घटेगा तो इसके अंदर का रेजिस्टेंस बढ़ जाता है। मतलब क्या होता है, टेम्परेचर और रेजिस्टेंस दोनों अपोजिट काम करते रहता है। जब टेम्परेचर बढ़ता है तो रेजिस्टेंस घटता है और जब रेजिस्टेंस घटता, अपना टेम्परेचर घटता है तो रेजिस्टेंस बढ़ जाता है। उसी के लिए ये सेंसर के अंदर एक थर्मिस्टर लगा हुआ रहता है, वो इस प्रकार का काम करता है। और इसमें दूसरा टाइप का आता है पीटीसी। पीटीसी का मतलब हो गया पॉजिटिव टेम्परेचर कोएफिशिएंट। इसमें क्या दोनों भी समान काम करते हैं। जब टेम्परेचर बढ़ता है तो रेजिस्टेंस भी बढ़ता है, जब टेम्परेचर घटता है तो रेजिस्टेंस भी घट जाता है। इसलिए इसको पॉजिटिव टेम्परेचर कोएफिशिएंट बोला जाता है। ऐसे दो टाइप के सेंसर होते हैं। ये सेंसर पुराने गाड़ियों में सिंगल पिन का आता है, अभी वाली गाड़ियों में जिसमें ECM लगा हुआ है उसमें दो पिन का आता है। ज़्यादा करके गाड़ियों में एनटीसी टाइप सेंसर यूज़ किया हुआ है। इसमें एक पिन के अंदर पाँच वोल्टेज रेफरेंस वोल्ट डाला जाता है और दूसरे पिन से उसका सिग्नल लिया जाता है ECM के अंदर। इसको मल्टीमीटर से चेक करने का तरीका है कि हम इसका रेजिस्टेंस चेक करेंगे, वो भी हर एक मैन्युफैक्चरर ने हर एक Coolant Temperature Sensor के लिए अलग-अलग दिया हुआ रहेगा।
अब हम ये चीज़ जान लेते हैं कि ये सेंसर ख़राब होने के बाद हमें क्या-क्या दिक्कतें आ सकती है, क्या-क्या प्रॉब्लम आ सकते हैं, इसके बारे में जान लेते हैं। अब इस सेंसर के सर्किट में अगर प्रॉब्लम आ गया तो हमें सबसे पहले डैशबोर्ड के अंदर चेक इंजन लाइट दिखाई देगा। जब इंजन का टेम्परेचर हाई हो जाता है तो कोई कोई गाड़ियों में इसका फीचर दिया गया है कि इंजन को ऑटोमेटिक शटअप कर दे, इंजन को बंद कर देता है। और भी इस सेंसर से क्या-क्या कनेक्ट है, एक हो गया विस्कस फैन, दूसरा हो गया रेडिएटर फैन। बड़े गाड़ियों में इसे विस्कस फैन चलाया जाता है और छोटी गाड़ियों में जिनका रेडिएटर फैन इलेक्ट्रिकल सिस्टम से चलता है उनके लिए ये सेंसर काम में आता है। और जब भी हम गाड़ी को स्कैन टूल लगाएंगे तो इसके बारे में हमको पता चलेगा कि ये ख़राब है कि सही है। फॉल्ट कोड या एरर कोड का डिस्क्रिप्शन हम कैसे पहचानेंगे, इसका भी मैंने एक वीडियो बना के रखा हुआ है, उसकी लिंक ऊपर आई बटन में दी गई है और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी डाला हुआ है, आप ज़रूर देखना। तो दोस्तों अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय।